हेलो स्टूडेंट्स, आज की अपनी इस वीडियो में हम जो थर्ड स्टेप होता है ट्रांस transcription का termination of RNA chain उसको डिस्कस करने वाले हैं। अपने जो हमारे पुराने दो जो हमारे क्या है पार्ट्स है वीडियो के, उनमें हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। जो पार्ट वन था उसमें इनिशिएशन को, जो भी transcription का इनिशिएशन होता है, और जो पार्ट टू था वीडियो का उसमें हमने जो इलोंगेशन होता है उसको हम डिस्कस कर चुके हैं। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करते करेंगे कि कैसे एंड होता है transcription का, यानी जो RNA chain बन रही है कंटिन्यूसली सिंथेसाइज हो रही है, वो कैसे टर्मिनेट होती है और मैसेंजर आरएनए रिलीज़ हो जाता है। तो बेसिकली RNA polymerase continuously transcription करता रहता है जब तक कि उसको कोई इस जो सिग्नल होता है स्टॉप होने का वो ना मिल जाए। यानी कि जो भी कंटिन्यूसली RNA chain सिंथेसाइज हो रही है, जब उसको कोई stop codon एनकाउंटर होता है तभी वो termination का प्रोसेस वहाँ पे होता है। तो जो प्रोसेस होता है एंड करने का transcription को, उसको हम क्या कहते हैं, termination कहते हैं या termination of RNA chain कहते हैं। जो termination होता है RNA chain का वो कब होता है, जब आरएनए पॉलीमरेज को एक termination सिग्नल मिलता है। और ये ऐसे जो हमारे आर डीएनए का जो सीक्वेंस है, ऐसे जो टर्मिनेटर सीक्वेंस होते हैं बेसिकली उनको ट्रांसक्राइब कर देता है। तो बेसिकली क्या होता है, जैसे ये कंटिन्यूसली सिंथेसाइज कर रहा है, है ना, ये टेम्पलेट स्टैंड है फॉर एग्जांपल, जैसे ही इसको टर्मिनेटर सिग्नल, जो टर्मिनेटर सीक्वेंस है वहाँ पे ये transcription करता है तो इसको सिग्नल मिल जाता है transcription को स्टॉप करने का। ठीक है, जब ये हो, होता है termination, तो जो transcription कॉम्प्लेक्स है यानी जो प्रोटीन्स एसोसिएटेड हैं वो सब के सब क्या हो जाते हैं, आपके डिसोसिएट हो जाते हैं और आरएनए मॉलिक्यूल जो सिंथेसाइज हुआ है जिसको हम क्या बोलते हैं, मैसेंजर आरएनए, वो आपका रिलीज़ हो जाता है। तो ये प्रोसेस क्या है आपका, termination. तो बेसिकली ई कोलाई यानी प्रोकैरियोट्स में दो टाइप से termination हो सकता है। पहला जो है उसको क्या बोलते हैं, rho dependent termination बोलते हैं, और जो दूसरा होता है उसको क्या बोलते हैं, rho independent termination. तो जो rho dependent termination होता है उसमें एक प्रोटीन होता है रो, उसकी प्रेजेंस एसेंशियल होती है, यानी जब उस जो प्रोटीन है उसी की पर, जो प्रेजेंस है रो प्रोटीन की, उसकी प्रेजेंस में ही जब termination होता है तो उसको क्या बोलते हैं, rho dependent termination. जबकि जो दूसरा termination है rho independent, उसमें रो की इन्वॉल्वमेंट नहीं होती, आर एच जो आर एच ओ प्रोटीन है रो प्रोटीन, उसकी कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं होती है, उसके बिना ही termination हो जाता है। तो इसको क्या बोलते हैं, rho independent termination. तो हम दोनों टाइप के termination डिस्कस करेंगे। पहले हम डिस्कस करेंगे कि rho independent termination कैसे होता है, यानी जब रो प्रोटीन प्रेजेंट नहीं है। ठीक है, तो जो rho independent termination होता है, जो टर्मिनेटर सीक्वेंस होते हैं यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। उनका जो सीक्वेंस है, अगर जो टर्मिनेटर सीक्वेंस एनकाउंटर हुए हैं जो ग्रोइंग RNA chain है उसको, उसमें जो जीसी रिच रीजन होता है बहुत, और वो उसमें उसके बाद क्या होते हैं, सिक्स और या उससे ज़्यादा एटी बेस पेयर होते हैं, तो ऐसा जो टर्मिनेटर सिग्नल अगर जो टर्मिनेटर सीक्वेंस प्रेजेंट होता है जहाँ पे जो कंटिन्यूसली ए प्रेजेंट होते हैं टेम्पलेट स्ट्रैंड में, इसको हम एक बार इमेज की हेल्प से देखेंगे। rho independent termination को आप देख रहे हो, ये आपका टेम्पलेट स्ट्रैंड है और आप देख रहे हो यहाँ पे ये एक जीसी रिच रीजन है। यहाँ पे आप देख रहे हो जीसी रिच रीजन है, जीसी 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 है, और यहाँ पे भी आप देख रहे हो तो जैसे सी जी जी मतलब कि जीसी ज़्यादा अमाउंट में प्रेजेंट है, ठीक है। यानी जो न्यूक्लियोटाइड है वो जी सी जी सी जी सी इस तरीके से प्रेजेंट है। और इसके बाद टेम्पलेट में क्या है, सिक्स एडेनिन प्रेजेंट है। तो क्या होता है जब ये आपके क्या होते हैं, ट्रांसक्राइब्ड होते हैं, तो यहाँ पे आप देखोगे कि ये जीसी रिच रीजन है और ये ये भी यहाँ पे आप देखो सिंथेसाइज हो रहा है। और इसके बाद क्या है, एडेनिन के छः मॉलिक्यूल है, ठीक है, यानी छः सिक्स एडेनिन प्रेजेंट है। तो एडेनिन के बाद क्या पे अपोजिट क्या आके जुड़ेगा यहाँ पे, जब RNA chain ये सिंथेसाइज होगी, यूरेसिल आके जुड़ेगा। तो आप देख रहे हो transcription हो गया है। तो ये जो है कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस होते हैं। आप देखोगे कि यहाँ पे ये जो सिंथेसाइज हुए हैं ये एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं। तो जैसे ही ये सिंथेसाइज होते हैं ये एक दूसरे के साथ बॉन्डिंग बना लेते हैं, ऐसे यू पिन स्ट्रक्चर बन जाती है। ये इसको क्या बोलते हैं, यू पिन कहते हैं। ये आपकी ऐसे स्ट्रक्चर बन जाती है because जो पहले सिंथेसाइज हुए थे और इसके बाद यहाँ पे सिंथेसाइज हुए, ये एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री है। तो जैसे ये टी था तो इसके कॉम्प्लीमेंट्री एडेनिन, ग्वानिन के कॉम्प्लीमेंट्री साइटोसिन, साइटोसिन के कॉम्प्लीमेंट्री ग्वानिन। तो ऐसे कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस जब प्रेजेंट होते हैं तो ये क्या कर लेते हैं, एक hairpin structure आपकी ऐसे हेयर पिन जैसी बन जाती है, ये यू पिन कह लो या आप हेयर पिन कह लो, ये बन जाती है। तो इससे क्या होता है, प्रेशर क्रिएट होता है यहाँ पे जो ये सिंथेसाइज हुए हैं। और because हम सबको पता है कि जो एडेनिन है वो डबल बॉन्ड बनाता है यूरेसिल के साथ और जो ग्वानिन है वो ट्रिपल बॉन्ड बनाता है साइटोसिन के साथ, यानी इनकी बॉन्डिंग बहुत स्ट्रांग है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड है, बहुत सारे ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्ड है, जबकि ये बॉन्डिंग इनकी क्या है, बहुत वीक है। क्यों? क्योंकि ये सिर्फ डबल हाइड्रोजन बॉन्ड ही बनाते हैं आपस में। तो इसलिए एक तो ये होता है कि यहाँ पे बॉन्डिंग स्ट्रॉन्ग है, दूसरा क्या है कि इसने ये एक लूप जैसा बना लिया है, एक हेयर पिन जैसी स्ट्रक्चर बना ली है जिसको यू पिन भी कहते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा प्रेशर क्रिएट करती है और यहाँ पे जो RNA पॉलीमरेज है उसको आगे मूव होने नहीं देती, ठीक है। तो उसको आगे मूव नहीं होने दे रही है तो यानी ये रुक जाता है। और दूसरा यहाँ पे प्रेशर क्रिएट करता है, तो ये क्या है, ये वीक हाइड्रोजन बॉन्ड है, दो दो हाइड्रोजन बॉन्ड ही होते हैं तो ये ईजिली ब्रेक हो जाते हैं। तो ऐसे करके ये जो RNA chain है ये रिलीज़ हो जाती है यहाँ पे, ठीक है। आप देख रहे हैं कि ये RNA chain आपकी रिलीज़ हो गई है यहाँ से, ठीक है। तो ये आरएनए, ये लंबा आरएनए मॉलिक्यूल है यहाँ पे, ये आपका रिलीज़ हो गया है। तो ये newly synthesize messenger RNA release हो जाता है और ये बाद में अपने साइटोप्लाज्म में चला जाता है, ठीक है। ये हो गया आपका rho independent जो है आपका termination. तो दूसरे टाइप का termination क्या होता है, rho dependent termination. तो इसमें क्या है, जो रो प्रोटीन होता है वो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। जब उसकी प्रेजेंस में termination होता है तब क्या होता है आपका rho dependent. तो इसमें भी जो hydrogen bond hairpin structure होती है वो इन्वॉल्व होती है, बट इसमें रो प्रोटीन भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है। Because hair pin का क्या काम है, ये हेयर पिन जैसी बन जाएगी you pin. ये आ, जो आरएनए पॉलीमरेज यहाँ पे काम कर रहा है, आपको पहले भी इमेज में हमने दिखाया था, ये जो आरएनए पॉलीमरेज यहाँ पे काम कर रहा है, क्योंकि ये सिंथेसाइज का सिंथेसिस का भी काम करता है आरएनए पॉलीमरेज, और पीछे से इसको बाइंड करने का भी काम करता है। वाइंड यहाँ अनवाइंडिंग करता रहता है, यहाँ रिवाइंडिंग करता रहता है। तो ये आगे नहीं बढ़ पाता because इस हेयर पिन की वजह से ये इस स्ट्रक्चर को क्या कर लेती है, ये स्टक कर देती है। और दूसरा ये प्रेशर क्रिएट करती है इस, ये यहाँ पे, यहाँ से, क्योंकि ये एक बड़ी सी पिन जैसी स्ट्रक्चर बन जाती है तो ये बॉन्ड टूट जाते हैं, ठीक है। तो इसलिए क्या हो जाती है आपकी RNA chain रिलीज हो जाती है। ऐसे यहाँ पे भी ये hair pin important role play करती है, बट इसमें क्या होता है, जो टर्मिनेटर सीक्वेंस है वहाँ पे दो एडिशनल सीक्वेंस प्रेजेंट होते हैं। मतलब एडिशनल मतलब हमने बताया था यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट सीक्वेंस हैं। एक तो ये क्या है, ये जो है कॉम्प्लीमेंट्री जो आपके रिपीट्स हैं वो यहाँ पे प्रेजेंट है, और दूसरा क्या है, सिक्स एडेनिन सीक्वेंस प्रेजेंट है। तो ये दो इंपॉर्टेंट कंजर्व सीक्वेंस होने के साथ साथ यहाँ पे rho dependent termination में दो और एडिशनल सीक्वेंस होते हैं। कौन कौन से सीक्वेंस होते हैं, एक 50 से लेके 90 न्यूक्लियोटाइड पेयर लॉन्ग जो है अपस्ट्रीम सीक्वेंस होता है, जो कि इन्वर्टेड रिपीट से पहले प्रेजेंट होता है। जो इन्वर्टेड रिपीट्स हमने दिखाए जहाँ पे सी और जी रीजन है, मतलब सी जी सी रिच रीजन जो है उससे पहले ही एक 50 to 90 nucleotide pair sequence present होता है, जो सब में प्रेजेंट होता है, कंजर्व है, ठीक है। जो कि क्या करता है आपका, जो प्रोड्यूस करता है आरएनए स्ट्रैंड, जिससे कि जो है हेयर पिन हेयर पिन बन जाती है, ठीक है। और को और दूसरा क्या है आपका, एक सीक्वेंस है जो स्पेसिफाई करता है रो प्रोटीन बाइंडिंग साइट को, जिसको क्या बोलते हैं, रट बोलते हैं, आर यू टी, ठीक है। ये है रो यूटिलाइजेशन से ये वर्ड आया है, यानी कि रो प्रोटीन इस सीक्वेंस पे आर यू टी सीक्वेंस जो है उस पे बाइंड होता है, और ये जो है थ्री डैश एंड पे प्रेजेंट होता है, यानी जो लास्ट का जो सीक्वेंस है वहाँ पे प्रेजेंट होता है। तो बेसिकली जो रो प्रोटीन होता है वो जो रट सीक्वेंस है उन पे आके बाइंड कर देता है, जिससे कि जो आरएनए पॉलीमरेज है वो आगे जाके मूवमेंट नहीं कर पाता, because RNA polymerase भी मूव कर रहा है ना ऐसे, है ना। इस डायरेक्शन में five dash to three dash synthesis हो रही है न्यू आरएनए मॉलिक्यूल की, जैसे सिंथेसाइज होता जा रहा है। तो इसके साथ साथ आरएनए पॉलीमरेज अगर पहले यहाँ था सिंथेसाइज हो गई, फिर यहाँ पहुँच जाएगा, सिंथेसाइज हो गई, आगे ऐसे पहुँच जाएगा। तो यहाँ पे थ्री डैश एंड के पास क्या होता है, ये जो है रट सीक्वेंस प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, रट सीक्वेंस।
यहाँ पे आके जो रो प्रोटीन है वो अटैच हो जाता है। अब ये प्रोटीन अटैच हो गया, एक स्ट्रक्चर आके अटैच हो गई, तो जो आरएनए पॉलीमरेज है वो आगे नहीं बढ़ पाएगा, यानी उसका मूवमेंट ये बंद कर देगा रो प्रोटीन, ठीक है। तो जो रो प्रोटीन है वो रट सीक्वेंस पे बाइंड हो जाता है और आरएनए पॉलीमरेज को आगे मूव करने नहीं देता है। जब ये आरएनए पॉलीमरेज हेयर पिन को एनकाउंटर करता है, ये रुक जाता है, ठीक है, हेयर पिन के पास, क्योंकि ये आगे मूवमेंट रुक जाएगा, जिससे कि रो प्रोटीन आके जुड़ जाता है और ये अपनी हेलिकेज एक्टिविटी को यूज़ करता है आरएनए डीएनए डुप्लेक्स को खोलने के लिए। मतलब जो रो प्रोटीन है वो आके जुड़ जाएगा और जो यहाँ पे जैसे सिंथेसाइज हो रही है ना, ये आरएनए मॉलिक्यूल बनता जा रहा है, यहाँ से डिटैच होता जा रहा है, यहाँ बनता जा रहा है। तो यहाँ सपोज ये हेयर पिन बन गई है, यहाँ पे आपका आरएनए पॉलीमरेज स्टक हो गया। अब इतने में क्या करेगा, यहाँ पे आके जो रो प्रोटीन है वो जुड़ जाएगा और क्या करेगा, इसका, इसको जो है ये जो चेन बनी है इसको यहाँ से डिसोसिएट कर देगा, तो आरएनए मॉलिक्यूल रिलीज हो जाएगा। तो ये हो गया आपका rho dependent termination. आप देख सकते हैं कि ये है आपका, आ, ये हेयर पिन बन गई है, ठीक है, ये जुड़ा हुआ है यहाँ पे, तो रो फैक्टर आ गया आपका, ये आके यहाँ पे जुड़ जाएगा और इसको क्या करेगा, आपने देखा यहाँ पे डिसोसिएट कर देगा, ठीक है। तो इसकी क्योंकि क्या होती है, हेलिकेज एक्टिविटी होती है, यानी कि जो ये आपका आरएनए डीएनए जो डुप्लेक्स है यहाँ पे, ये डीएनए है, ये आरएनए बनता जा रहा है, तो ये जो डुप्लेक्स है यहाँ पे इसको ये रिलीज़ कर देता है, ठीक है। तो rho dependent में भी इंपॉर्टेंट रोल तो प्ले वही करती है जो hairpin structure होती है, बट यहाँ पे रो प्रोटीन क्या है, डिसोसिएशन का काम करता है, ठीक है। यहाँ पे वो जो आपके सीक्वेंसेस थे ना, जो यू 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 सीक्वेंस बने थे, जो ए सीक्वेंस प्रेजेंट था वो यहाँ पे नहीं होता है, इसलिए यहाँ पे रो प्रोटीन्स की ज़रूरत होती है। तो ये आपके क्या हो गए, दोनों तरीके के termination हो गए, rho dependent termination और rho independent termination. तो ये जो न्यूली सिंथेसाइज मैसेंजर आरएनए है, फिर ये कहाँ जाएगा, ये साइटोप्लाज्म में जाएगा आफ्टर प्रोसेसिंग, ठीक है, और वहाँ पे प्रोटीन सिंथेसिस, इसको टेम्पलेट मान के प्रोटीन सिंथेसिस होगी। तो ये कंप्लीट प्रोसेस है हमारा termination का। तो ये यहाँ पे इस वीडियो में हमने हमारा कंप्लीट होता है transcription का process. Thank you so much.